GKGS top ten question. Deccan passage निम्नलिखित में से किसके बीच स्थित है? ऑप्शन नंबर ए, दक्षिणी और little Andaman. Option number B, उत्तरी और दक्षिणी अंडमान। ऑप्शन नंबर सी, उत्तरी और मध्य अंडमान। ऑप्शन नंबर डी, अंडमान और निकोबार। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, दक्षिणी और लिटिल अंडमान में स्थित है। दस डिग्री चैनल छोटा अंडमान और कार निकोबार को जोड़ता है। पाक स्ट्रेट तमिलनाडु और श्रीलंका को जोड़ता है। आठ डिग्री चैनल मालदीव और मिनिकाय को जोड़ता है। नौ डिग्री चैनल लक्षद्वीप और मिनिकाय को जोड़ता है। ग्रैंड चैनल सुमात्रा और निकोबार को जोड़ता है। मन्नार की खाड़ी दक्षिण पूर्व तमिलनाडु और श्रीलंका को जोड़ता है। पाक की खाड़ी तमिलनाडु और श्रीलंका को जोड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से सर्वोत्तम ऊष्मा सुचालक है। Option number A alcohol, option number B पारद, option number C ether, option number D पानी। इसका राइट आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर बी पारद। पारद या पारा या मरकरी ऊष्मा का सुचालक है। पारा एजी तथा आर्गन का गैस है। ट्यूबलाइट में भरा रहता है। पारा द्रव्य धातु है। यह विद्युत और ऊष्मा का सुचालक है। इसे क्विक सिल्वर भी कहा जाता है। इसका प्रतिरोध शून्य होता है। इस पर जल और भार का प्रभाव नहीं पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय रुपये की शुरुआत सर्वप्रथम किस शासक ने की थी? ऑप्शन नंबर ए सम्राट अशोक, ऑप्शन नंबर बी चंद्रगुप्त द्वितीय, option number C Sher Shah Suri, option number D Akbar महान। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C Sher Shah Suri ने की थी। शेरशाह सूरी ने भारत में सबसे पहले रुपये की शुरुआत किया था। शेरशाह भारत में सबसे पहले रुपये को ढाला था। शेरशाह का मकबरा बिहार के सासाराम जिले में ऊंचे झील पर निर्मित है। शेरशाह 1540 में हुमायूं के साथ बिलग्राम और कन्नौज का युद्ध के बाद विजय होकर दिल्ली की गद्दी पर बैठ गया था। चंद्रगुप्त द्वितीय यह गुप्त वंश से संबंधित था। यह समुद्रगुप्त का बेटा था। इसने 375 से 414 एडी में गद्दी पर आसीन हुआ।
इसी समय चीनी यात्री फाहियान तीन सौ निन्यानवे से चार सौ चौदह एडी तक भारत यात्रा पर आया था। चंद्रगुप्त द्वितीय ने शकों को पराजित किया और अत्यधिक मात्रा में चांदी के सिक्के जारी करवाया। चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में कुछ प्रमुख विद्वान कालिदास, अमर सिंह, बारामिहिर, धन्वंतरी इत्यादि रहते थे। सम्राट अशोक यह मौर्य वंश से संबंधित था। अशोक दो सौ तिहत्तर से तीन दो सौ बत्तीस बीसी इसका शासनकाल रहा। राजाभिषेक इसका हुआ था दो सौ उनहत्तर बीसी में गृह युद्ध के बाद। इसे अशोकवर्धन या प्रियदर्शी या चांडाशोक के नाम से भी जाना जाता है। शिलालेख की शुरुआत भारत में सबसे पहले इसी ने किए थे। अकबर यह मुगल वंश से संबंधित था। इसके काल को हिंदी का स्वर्ण युग भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वन अनुसंधान संस्था कहाँ स्थित है? Option number A Dehradun, option number B Bhopal, option number C Lucknow में, ऑप्शन नंबर डी दिल्ली में। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए देहरादून में। देहरादून में वन अनुसंधान संस्था स्थित है। देहरादून भारतीय पेट्रोलियम संस्था, भारतीय सर्वेक्षण विभाग और केंद्रीय वन अनुसंधान विभाग देहरादून में स्थित है। केंद्रीय वनस्पति अनुसंधान लखनऊ में स्थित है। केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्था लखनऊ में स्थित है। भारतीय कृषि अनुसंधान संस्था नई दिल्ली में स्थित है। भारतीय मौसम विज्ञान संस्था नई दिल्ली में स्थित है। अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्था नई दिल्ली में स्थित है। और भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण ये भी नई दिल्ली में है। मानव संग्रहालय भोपाल में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से वह अधिकार कौन सा है जिसकी गणना भारत के संविधान में नहीं की गई है, लेकिन उच्चतम न्यायालय ने उसे मौलिक अधिकार बताया है? ऑप्शन नंबर ए जीवन का अधिकार, ऑप्शन नंबर बी सार्वजनिक रोजगार के मामलों में अवसर की समानता, ऑप्शन नंबर सी व्यक्तित्व स्वतंत्रता का रक्षण, ऑप्शन नंबर सी अस्थायी आवास का अधिकार। इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी अस्थायी आवास का अधिकार। अस्थायी आवास का अधिकार इसी व्याख्या या भारतीय संविधान में नहीं है, लेकिन उच्चतम न्यायालय में इसे मौलिक अधिकार बताया है। भारतीय संविधान के भाग थ्री अनुच्छेद बारह सौ तैंतीस के तहत मौलिक अधिकार का उल्लेख है। उन्नीस के एक में प्रेस की स्वतंत्रता या बोलने की स्वतंत्रता है। उन्नीस की दो में बिना हथियार के शांतिपूर्ण सभा करने का अधिकार है। उन्नीस के थ्री में संघ बनाने का अधिकार है। उन्नीस के फोर में किसी भी क्षेत्र में घूमने की स्वतंत्रता है। उन्नीस के फाइव में किसी भी क्षेत्र में घर बनाने या बसने की स्वतंत्रता अपवाद जम्मू कश्मीर है जो अब मिल गया है।
उन्नीस के सिक्स संपत्ति का अधिकार इसे खत्म कर दिया गया है। संपत्ति के अधिकार को विधिक अधिकार बना दिया गया है। उन्नीस के सेवन व्यापार या जीविका चलाने की स्वतंत्रता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वह प्रथम राष्ट्रीय नेशनल पार्क कौन सा है जिसे भारत में स्थापित किया गया? Option number A Velavadar national park, option number B Periyar national park, option number C Chandipur national park, Bandipur national park, option number D Corbett national park. इसका राइट आंसर रहेगा option number D Jim Corbett national park. Jim Corbett national park Uttarakhand में स्थित है। इसका पहले का नाम हेली नेशनल पार्क था। पेरियार नेशनल पार्क केरल में स्थित है और बांदीपुर नेशनल पार्क कर्नाटक में स्थित है। नागरहोल नेशनल पार्क या तुंगभद्रा अभ्यारण्य या सोमेश्वर अभ्यारण्य ये सब कर्नाटक में स्थित है। पेंच नेशनल पार्क तंसा अभ्यारण्य में है और बेरू बोरीबिली नेशनल पार्क महाराष्ट्र में स्थित है और नंदन कानन अभ्यारण्य या सिमलीपाल अभ्यारण्य ये उड़ीसा में स्थित है। उड़ीसा जैसे चिल्का झील भी उड़ीसा में है। वेदांत गल अभ्यारण्य या इंदिरा गांधी अभ्यारण्य या मधुमलाई अभ्यारण्य ये तमिलनाडु राज्य में स्थित है। काजीरंगा नेशनल पार्क या मानस नेशनल पार्क ये असम राज्य में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शरीर का वह कौन सा अंग जो कभी भी विराम नहीं लेता? ऑप्शन नंबर ए मांसपेशियां, ऑप्शन नंबर बी तंत्रिकाएं, ऑप्शन नंबर सी जीभ, ऑप्शन नंबर डी हृदय। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हृदय। हृदय शरीर का वह अंग है जो कभी विराम नहीं लेता है। हृदय का वजन 300 ग्राम होता है। यह एक मिनट में बहत्तर बार धड़कता है। हृदय मानव शरीर का सबसे महत्वपूर्ण अंग है। इसमें चार कक्ष होते हैं। रक्त का रंग या लाल हीमोग्लोबिन के कारण होता है। रक्त का पीएच मान सेवन होता है। रक्त दाब मापने वाला यंत्र स्फिग्मोमैनोमीटर है। मानव सामान्य मनुष्य का रक्त दाब एक सौ बीस बटा अस्सी होता है। एक सौ बीस सिस्टोलिक और अस्सी डायस्टोलिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसकी उपस्थिति के कारण किसी पदार्थ या कोशिका और पशु कोशिका में अंतर पाया जाता है? Option number A chloroplast, option number B कोशिका भित्ति, ऑप्शन नंबर सी कोशिका कला, ऑप्शन नंबर डी केंद्रक नाभिक। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी कोशिका भित्ति।
कोशिका भित्ति की उपस्थिति के कारण किसी पादप पादप कोशिका या पशु कोशिका में मुख्य अंतर पाया जाता है। हरित लवक को पादप कोशिका का कसाई घर भी कहा जाता है। यूग्लीना पादप और जंतु के बीच की कड़ी है। कोशिका भित्ति सेल वाल यह केवल पादकों पादपों या सेल में पाई जाती है। यह निर्जीव पदार्थ का बना होता है। केवल शैवालों तथा हरे पौधे की भित्ति सेलुलोज की बनी होती है। केंद्रक न्यूक्लिक इसकी खोज ब्राउन ने किया था। इसकी रचना अंडाकार और गोलाकार होती है। क्लोरोप्लास्ट हरित लवक इसकी सहायता से पौधा अपना भोजन बनाता है। यह हरे रंग का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से वह पदार्थ कौन सा है जो चौदह वर्ष की आयु तक बच्चों के विकास या वर्धन के लिए अत्यंत आवश्यक है? Option number A protein, option number B vitamin, option number C वसा, ऑप्शन नंबर डी दूध। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A proteins. Protein चौदह वर्ष की आयु तक के बच्चों के लिए अत्यंत आवश्यक है। प्रोटीन्स बीस एमिनो अम्ल से मिलकर बनता है। मनुष्य का शरीर लगभग पंद्रह परसेंट भाग प्रोटीन का बना होता है। यह शारीरिक विकास के लिए सर्वोत्तम है, जैसे अंडा, दाल, पनीर, दूध, मांस, मछली इत्यादि से प्राप्त किया जाता है। वसा, इसमें अधिक मात्रा में वसा पाया जाता है, जिसके अधिक सेवन से मोटापा रोग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस इतिहासकार का मानना है कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह विदेशी शासन से राष्ट्र को मुक्त कराने की देशभक्तिपूर्ण एवं प्रगतिशील कोशिश थी? Option number A Bipin Chandra, option number B R C Majumdar, option number C doctor S N Sen, option number D Sumit Sarkar. इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A Bipin Chandra. Bipin Chandra का मानना है कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह विदेशी शासन से राष्ट्र को मुक्त कराने की देशभक्तिपूर्ण एवं प्रगतिशील कोशिश थी। अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह लॉर्ड कैनिंग के शासनकाल में हुआ था। इस विद्रोह में अलग अलग व्यक्तियों ने अपना अलग अलग मत दिया था। टी आर होम्स का मानना था कि यह बर्बरता तथा सभ्यता के बीच की क्रांति थी। आर सी मजमूदार का मानना था यह न तो पहला और न ही राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम था। वी डी सावरकर यह प्रथम स्वतंत्रता संग्राम था। सीले और लॉरेंस और ट्रेविलियंस का मानना था अठारह सौ सत्तावन की क्रांति मात्र एक सैनिक विद्रोह और सिपाही विद्रोह था। अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह का तत्कालिक।